हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? ये देखिए पनीर की सब्ज़ी, इतनी टेस्टी लजीज पनीर की सब्ज़ी जो आप रेस्टोरेंट दावत में खाते हैं। अच्छा इसकी रेसिपी बहुत आसान है, मैं आपको बताती हूँ। ये है सात आठ kali kaju ki और चार कली लहसुन, ज़्यादा कुछ नहीं है, और तीन tamatar लिया हुआ है लाल लाल एकदम लीजिएगा, और दो प्याज है जो घर में सभी के अवेलेबल होते हैं। और इसको मैंने सरसों के ऑयल में बनाया हुआ है। सरसों के ऑयल में बनाइएगा जो कि सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। और इसमें ज़्यादा ऑयल भी नहीं यूज हुआ है। देखिए मैंने दो चम्मच सरसों का ऑयल कढ़ाई में डाला हुआ है। और फ्रेंड बताना चाहूँगी, ये सब्ज़ी मैंने नहीं बनाया, बेटी ने बनाया है और बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनाया है उसने। मेरी तबीयत ठीक नहीं इस समय, इसलिए मैं ज़्यादा किचन में काम नहीं करती हूँ, तो बेटी ने बनाया है। और ये देखिए इस tamatar को दो भागों में काटा हुआ है और कढ़ाई में ऑयल पे रख दिया है tamatar को। उससे मैंने वॉइस ओवर करने के कहा कहा कि नहीं मम्मी आप ही वॉइस ओवर करो। फिर उसने दो प्याज लिए तो उसको चार भाग में प्याज को काटा हुआ है और इसको भी डाल देते हैं कढ़ाई में। और ये kaju ki जो सात आठ कंगी kaju, ज़्यादा kaju भी नहीं यूज हुआ है, लहसुन भी पाँच छः कंगी लहसुन है। और इसको डाल के अच्छे से ऑयल में मिक्स करते हैं। मिक्स करना मतलब इसको भून लेते हैं अच्छे से, ताकि ये अच्छे से पक जाए आगे पीछे से अच्छे से। और इसको मिक्स करने के बाद इसको थोड़ी देर के लिए गैस फ्लेम, गैस की फ्लेम को मीडियम करके ढक देते हैं। ये देखिए मैंने ढक दिया है और अब ये पकता रहेगा तब तक मैं, मेरे पास पनीर है ना ढाई सौ ग्राम, मैं पनीर को काट लेती हूँ। देखिए गैस की फ्लेम को एकदम धीमा ही किया हुआ है। ये पनीर की दुकान में गई थी तो पनीर की दुकान वाले ने छोटे छोटे पीसेस थे तो ढाई सौ ग्राम मुझे लेना था, तो इस इसने इसने ऐसे ही मुझे दे दिया है। तो इसकी मैंने बड़ी बड़ी पीसेस काटे हैं, छोटी छोटी पीसेस मत काटिएगा, बड़े पीसेस अच्छे लगते हैं gravy के साथ पनीर में। और इतने सॉफ्ट है कि इसको ज़्यादा मैं उठा के छेड़ नहीं सकती हूँ, बस ऐसे ही काट लेती हूँ। फ्रेंड आप मेरे चैनल को देखते हैं, अच्छा लगता है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कमेंट कीजिए और बताइए कि मेरा ये चैनल कैसा है। देखिए पनीर कटने के बाद तब तक देखिए मेरी ये बहुत जल्दी सब्ज़ी बन जाती है पनीर की, बहुत ही टेस्टी लगती है। देखिए ये पक गया है, मैं इसको देखिए चलाती हूँ। प्याज छोड़ने लगा है ना पीसेस, प्याज के जो पीसेस होते हैं ये देखिए अलग होने लगे हैं, तो इससे समझ लीजिए ये पक गया है। अब गैस की फ्लेम को मुझे बंद कर देना है।
ये देखिए टूट गई है ना, प्याज टूट गई है दबाने से, तो ये टमाटर सब कुछ पक गया है। अब गैस की फ्लेम को मैंने बंद कर दिया। अब मुझे बहुत जल्दी सब्ज़ी बनाने की ना, तो सारे पीसेस जो है टमाटर और प्याज सारे मैं मिक्सी के जार में निकाल लेती हूँ गरम गरम, ताकि थोड़ी देर में रख दूँगी, थोड़ी देर में ही ठंडा हो जाएगा तब मैं पीसूँगी। गरम निकाल लेती हूँ इसलिए कि इसी कढ़ाई में मुझे पनीर बनाना है, पनीर को तलना है, इसलिए मैं सारे निकाल लेती हूँ और रख दूँगी, इसको ठंडा हो जाएगा। ये देखिए इसको मैंने निकाल लिया, रख देती हूँ ठंडा होने के लिए। अब तब तक ये कढ़ाई में गर्म है कढ़ाई, इसी में दो चम्मच, देखिए ज़्यादा मैंने ऑयल भी नहीं डाला हुआ है, दो चम्मच ऑयल डाला हुआ है, गर्म हो गया। इसके बाद इस पर पनीर रख देती हूँ। सारे पनीर के पीसेस को जो बहुत आराम से रखती हूँ, क्योंकि पनीर बहुत ताज़ी थी, बहुत सॉफ्ट थी, बहुत टूट गई थी, तो इसको रख देती हूँ। थोड़ा सा ये मतलब आ, इसका जो पानी है ना वो सूख जाएगा ऑयल में। तो ये देखिए अब ये टूटेगी नहीं, इस तरह ढक देने से सॉफ्ट पनीर को। अब इसको मैं चलाऊँगी तो ये कितने आराम से एक एक पीस अलग हो जाएगा और टूटेगा भी नहीं, और ये चारों तरफ से सिक जाएगा। तो ये जब सब्ज़ी gravy की बनेगी ना, इससे सिक जाएगी पनीर, तो बहुत अच्छी पनीर की एक एक पीस में इतना टेस्ट होगा कि आप जब खाएंगे तभी आपको पता लगेगा कि ये पनीर की सब्ज़ी कितनी अच्छी बनी हुई है। पनीर को पलट के आगे पीछे अच्छे से इसको फ्राई कर लेना है, तभी पनीर की सब्ज़ी अच्छी लगेगी बहुत। ये देखिए फ्राई हो गई अच्छे से पनीर। अब मैं पनीर को निकाल लेती हूँ प्लेट में, बहुत आराम से, बहुत सॉफ्ट है, बहुत आराम से इसको निकालना है।
सारी पनीर को मैंने कढ़ाई से निकाल लिया हुआ। अब इसमें देखिए इतना आग बचा हुआ है ना। अब इसी में मैं मसाला डाल के सब्ज़ी बनाऊंगी पनीर की, और इसमें मैं ऑयल नहीं डालूँगी। तो इसके लिए मैंने लिया हुआ है गरम मसाला घर का। इसमें मिर्च एकदम नहीं है क्योंकि तीखी नहीं बनाना, हस्बैंड नहीं तीखा खाते, मैंने बताया था, तो मिर्च मैं नहीं डालती हूँ। आप अपने स्वाद के अनुसार मिर्च पाउडर या हरी मिर्च जो भी आप खाते हो आप डाल लीजिए। आप पहले टमाटर में हरी मिर्च डाल के पीस लेते हैं लाल मिर्च, अगर खाते हैं सूखी लाल मिर्च तो आप इस समय डाल लीजिए। और एक चम्मच मैंने गरम मसाला डाला हुआ है, एक चम्मच मैंने धनिया पाउडर और एक चम्मच हल्दी इसी ऑयल में डाला हुआ है। गैस की फ्लेम एकदम लो पे है। और इन सबको देखिए तेल में, उसी तेल में मिक्स करके भून लेती हूँ दो मिनट के लिए। ये जो मैंने टमाटर का पेस्ट बनाया था, टमाटर, प्याज और काजू, लहसुन का पेस्ट पीसा हुआ है ना, इसको डाल देती हूँ इसी समय मसाले में। और ये मिक्सी के जार में पानी भी डाल के अच्छे से इसको अब भून लेती हूँ। देखिए कितने कम मसाले में कितनी अच्छी gravy वाली पनीर की सब्ज़ी जो बनती है मार्केट में, जो रेस्टोरेंट में खाते हैं आप, दावत में खाते हैं, बहुत आसानी से दस मिनट में बन जाती है सब्ज़ी ये। एकदम टाइम भी नहीं लगता, बहुत अच्छी सब्ज़ी बनती है। ये नमक मैंने डाला हुआ है एक छोटा चम्मच, आप अपने स्वाद के अनुसार <coughs> नमक डाल लीजिए इसमें। अब इन सबको मिक्स करने के बाद थोड़ा बॉयल आने देते हैं। और बॉयल आने के बाद जो जितनी gravy में पानी चाहिए, जितना लाइट gravy चाहिए आप उतना पानी डाल लीजिए थोड़ा सा, क्योंकि बहुत गाढ़ी gravy भी नहीं अच्छी लगती है। और उसके बाद बॉयल आने के बाद इसमें मैंने पनीर जो तंगा हुआ था ना, देखिए सारे पनीर मैं डाल देती हूँ। पनीर का कंगर देखिए कितना अच्छा पनीर का कंगर आया हुआ है। ये मसाले में मिक्स हो जाता है ना, मसाले में इसमें भर जाते हैं तो इतना अच्छा पनीर लगता है, इतना बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनती है। इसको पक जाने देते हैं, दो मिनट के लिए ढक के रख देते हैं।
ये देखिए पक जाने के बाद मैंने इसमें घर में जो दूध मंगाई नहीं होती, आपके यहाँ डेंगी दूध आता है, आप उसको थोड़ा सा डाल दीजिए, आधा कप डाल दीजिए और इसको मिक्स करके थोड़ा सा दो मिनट के लिए पका लीजिए। इससे देखिए gravy का कलर और इसका टेस्ट और बढ़ जाता है। इसमें क्रीम, बाहर की क्रीम नहीं मैंने यूज किया, घर की जो दूध आता है डेंगी पकता है, पका हुआ दूध मैंने डाला हुआ है और थोड़ी मंगाई इसमें जो पड़ी रही थी सब मैंने डाल के पका लिया। मेरी सब्ज़ी पक गई है। अब मैं इसको एक देखिए कटोरे में निकाल लेती हूँ। देखिए इसकी gravy और इसकी पनीर देखिए कितना अच्छा आया हुआ है। देख देख के ही आपके मुंह में पानी आ जाएगा कि अभी खाऊं। आप इसको चावल से, रोटी से, पूड़ी, पराठा जिससे भी खाइए। अभी सब्ज़ी बन के देखिए रेडी हो गई। देखिए इसकी थिकनेस देखिए, इसका कलर कितना सुंदर आया है। अभी मेरी पनीर की gravy वाली सब्ज़ी रेडी है। आप खाइए और बताइए कि ये सब्ज़ी कैसी बनी हुई है और बहुत जल्दी बन जाती है। आप घर में ट्राई करिए, बच्चे भी बना सकते हैं, बच्चे नहीं, बेटी नहीं बनाया है।